कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या। अरुण चौरसिया हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। अरुण, मुख्यमंत्री NITISH कुमार अब कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं और लगातार कोरोना संक्रमण का जो आंकड़ा है वो भी बढ़ रहा है। क्या कुछ हालात बिहार में?
हाँ, निश्चित रूप से हालात अच्छे नहीं कहे जा सकते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बिहार सरकार, बिहार में जो है कोरोना की संक्रमण दर लगातार बढ़ रही है और लगभग 5000 नए मरीज, कोरोना संक्रमित मरीज हर एक दिन मिल रहे हैं। जैसा कि आपने बताया कि बिहार में कई मंत्री तो पहले ही कोरोना पॉजिटिव हो गए थे, यहाँ तक कि दोनों डिप्टी सीएम और कई मंत्री एक साथ कोरोना पॉजिटिव आए थे। अब बिहार के मुखिया NITISH कुमार भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं और इसकी जानकारी कल खुद सीएमओ कार्यालय द्वारा दी गई है और ये कहा गया है कि इस दौरान अगर उनके संपर्क में कोई लोग आए हैं तो वो कोरोना गाइडलाइन का पालन करें, खुद की जांच करावें। इसकी सीएम के कोरोना संक्रमित होने से गंभीरता समझी जा सकती है कि कोरोना की जो संक्रमण है वो किसी को भी पकड़ सकती है और इसके लिए हर किसी को सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर कोरोना की सतर्क अगर हम नहीं रहेंगे तो कोरोना का जो ये दर है, संक्रमण दर, ये लगातार बढ़ेगी और ये महामारी का रूप ले सकती है। जैसा कि पिछले दो महामारी के दौरान जिस तरह से हमने देखा कि काफ़ी लोग इसके काल कवलित हो गए, चूँकि समय पर कई लोगों को स्वास्थ्य सेवा नहीं मिल पाई और कई लोग काफ़ी गंभीर हो गए। तो अभी से सतर्क रहने की ज़रूरत है और जो भी कोरोना का गाइडलाइन है उसके पालन करने की ज़रूरत है। हम लोग अक्सर ये दिखा रहे हैं कई जगह पर जो कि कोरोना का गाइडलाइन का पालन लोग नहीं कर रहे हैं, लापरवाही कर रहे हैं। यहाँ तक कि आम लोग के साथ कई VIP हैं, वो भी मूवमेंट कर रहे हैं और भीड़ भाड़ लगा रहे हैं, जहाँ कोरोना का के जो संक्रमण है वहाँ बढ़ने की आशंका है। तो अभी अभी जिस तरह से ये डाटा है बिहार में, उसे कहा जा सकता है कि काफ़ी मतलब ये भयावह स्थिति है। अभी बीस हज़ार से ज़्यादा संक्रमित हैं। हालांकि ये थोड़ी सी राहत वाली है जो कि अभी जो संक्रमण है उसमें से ज़्यादातर लोग हैं वो गंभीर नहीं है और अस्पताल में काफ़ी कम लोग ही भर्ती हुए हैं। तो ऐसी उम्मीद की जानी चाहिए कि जो भी लोग अगर संक्रमित भी हो रहे हैं तो वो गंभीर ना हो और घर पर रहकर ही ठीक हो जाए।
बिल्कुल, तो कोरोना के जो आंकड़े हैं बिहार में वो क्या कह रहे हैं और राजधानी पटना जो है वो हॉट स्पॉट बना हुआ है।
हाँ, निश्चित रूप से देखिए, राजधानी पटना में सबसे ज़्यादा केसेस, लगभग जैसा हमने पहले बताया कि अभी बिहार में एक दिन में लगभग 5000 केसेस आ रहे हैं। कल जो स्वास्थ्य विभाग ने डाटा जारी किया है उसमें सैंतालीस सौ से ज़्यादा मरीज कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। उससे एक दिन पहले 5000 से ज़्यादा इसकी संख्या थी। तो लगभग 5000 के आसपास कोरोना संक्रमित मरीज हर एक दिन मिल रहे हैं और सबसे ज़्यादा लगभग 2000 की जो संख्या है वो लगभग पटना जिला से मिल रही है। चूँकि ये राजधानी है और यहाँ न सिर्फ पटना जिला के बल्कि आसपास के और पूरे बिहार के लोग रहते हैं और बाहर से जो भी आते हैं हवाई मार्ग से या रेल मार्ग से, तो उनकी भी जांच यहाँ की जाती है और वो अगर कोरोना संक्रमित पाए जाते हैं तो उनका जो डाटा है वो पटना जिला में ही जोड़ा जाता है। यही वजह है कि पटना में संक्रमण की दर जो ये आंकड़े हैं वो सबसे ज़्यादा है और लगभग बिहार में पाँच हज़ार के लगभग हैं। तो ये आंकड़े जो हैं कम नहीं है, ये आंकड़े काफ़ी ज़्यादा हैं। अगर यही संक्रमण दर रहा तो काफ़ी संख्या बढ़ जाएगी। एक सप्ताह पहले संक्रमण संक्रमित मरीजों की संख्या बहुत ही कम थी, लेकिन इस एक, एक सप्ताह दस दिन में देखें तो बीस हज़ार से ज़्यादा संक्रमित मरीज अभी पूरे बिहार में हैं और ये डाटा जो है वो कहीं न कहीं भयावह है।
जी बिल्कुल, तो अरुण, कहीं ना कहीं संक्रमण काफी ज्यादा तेजी से पांव पसार रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया।